तो आज हम पढ़ेंगे लेंज का नियम, ठीक है, क्या पढ़ने वाले हम, लेंज का नियम, ये भी एक important topic है, लेंज, लेंज का नियम, ठीक है, लेंज का नियम आपको बता दे, कि जो लेंज का नियम है, उर्जा सनलच्छन पर अधारित होता है, कैसे अभी हम इसकी ब्याख्या करेंगे, ठीक है, एक्जाम में आता है कि लेंज का नियम क्या है, यह उर्जा सनलच्छन पर कैसे अधारित होता है, इसकी ब्याख्या करेंगे, ठीक है, यह कभी-कभी एक नमबर में कुशन पूछ ज कि लेंज का नियम की सरच्छप्राधारित है तो लेंज का नियम उर्जास्ण रच्प्राधारित है ठीक है तो फैराडे का परियोग वाला वीडियो आप देखे होंगे एधि फैराडे के परियोग वाला वीडियो आप नहीं देखे हैं तो एक बार फैराडे के परियोग वा कि इस नियम के अनुसार किसी बिद्दूत परिपत में किसी बिद्दूत परिपत में या चुमगी परिपत में उत्पन वत्पन प्रिरित प्रिरित बिद्दूत वाहकबन था प्रिरित धारा की दिशा प्रिरित धारा की दिशा सदैव ऐसी होती है कि यह उस कारण का उस कारण का बिरोध करता है जिससे यह उत्पन होता है प्रिरित वाहकबन प्रिर्द धारा की दिशा सदैव ऐसी होती है यह उसकारण का बिरोध करता है जिससे यह उत्पन होता है ठीक है तो प्रेरिण बिद्धुत्वा हखबल प्रेरिध धारा किस से उत्पन होती है पृछली वीडियो में हम आपको बताया थे फैराडे के विद्धुत्चुम्बकी प्रेड़नियम में कि जब परिपत से बद्द चुम्बकी फ्लक्स में परिवर्थन होता है तो प्रेरित विद्दुत वाहकबल उत्पन होता है परिपत बंद होती है तो प्रेरित धारा उत्पन होती है मतलब यदि चुमकी फ्लक्स में परिवर्थन ना हो तो ना प्रेरित विद्दुत वाहकबल उत्पन होगा और ना ही धारा कि यह उसकारण का विरोध करता है जिससे यह उत्पन होता है मतलब यह उत्पन किसे होता है चुम्बकी फ्लक्स में परिवर्तन से तो चुम्बकी फ्लक्स के परिवर्तन का यह क्या करेगा विरोध करेगा मतलब चुम्बकी फ्लक्स में परिवर्तन या चुम्बकी फ्लक्स क संख्या की माप और चुम्ब की बल रेखाएं किसी ने किसी संतर प्रिष्ट में खीची जाती है वह संतर प्रिष्ट कहां होता है चुम्ब की एच्छत्र में होता है तो जो चुम्ब की बल रेखाएं खीची जाती है उसका कुछ ने कुछ दिशा होगा उसी पूरे चुम्ब कि यह उसकारान का बिरूद करता है up में में तो मद्या होती है इसकी ब्याठ्ठ्या कैसे है फैराडे के परियोग के माध्यम से इसकी ब्याख्या हम कर सकते हैं, ठीक है, जैसा कि फैराडे ने अपने परियोग में क्या बता है था, कि ये एक कुंडली लिया था, जिसके दोनों सिरों को किसी धारा मापी से जोड़ दिया गया था, ठीक, जब चुम्मक को कहीं इस्थिर तो धारा क्या बैगा, सुनने बैगा, फिर उन्होंने उठा करके कुछ दूरी पर रखा, फिर देखा कुंडली में कोई बीचेप नहीं, धारा मापी में कोई बीचेप नहीं, इसका मतलब धारा फिर सुनने, फिर उन्होंने क्या किया, चुम्मक के उत्री धुरू को कुं तो इस केस में क्या होता है प्रेरी धारा की जिसा इस प्रकार होती है कि चुंबक के सामने वाला जो कुंडली का तल है उत्री धुरू की तरह कारे करने लगता है क्लियर जब ये उत्री धुरू की तरह कारे करेगा ये उत्री धुरू और ये उत्री धुरू दोनों में क्या होगा प्रतिकरशन होगा जैसा कि आपको पता है कि जो सवजाती धुरू होते हैं सवजाती ये मतलब उत्री उत्री धुरू एक दूसरे को प्रतिकरशित करते हैं उत्तरी दच्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च् लेकिन यहां उत्त्रिद्रू उत्पन होने के कारण इनमें पर्तिकर्शन होने लगेगा, मतलब चुम्बक की गतिका क्या होने लगेगा, बिरोध होने लगेगा, तब हमको चुम्बक को इस दिशा में चलाने के लिए कुछ यांत्रिक कारे करने पड़ेंगे, और यही कारे विद्दुत उर्जा के रूप में रुपांतरित हो जाएगा मतलब क्या हुआ उर्जा एक रूप से दूसरे रूप में बदल गई मतलब लेंजखानियम उर्जा संरचन के से धान्त पर आधारित होता है ठीक है सेम कंडिशन इसमें होगा जब उन्होंने क्या किया कुंडली से दूर दे आने का प्रयास किया कुंडली से दूर दे आने का प्रयास किया पुना उसमें विशेप उत्पन होने का मतलब कि उसमें पुना धारा कुंडली में परवाहित होने लगी और प्रेरिधारा के दिसा इस परकार होई कि चुंबक के सामने वाला जो कुंडल करने लगा अब इधर उत्री धुरर गति कर रहा है ऊकर्शित होना चाहरा रहा है तो कुना यहां पर विध्दत उर्जा के रूप में रूपान्तरित हो जाएगी, जैसा कि हम जानते हैं, उर्जास्मरचन का जे उसे दानत है, क्या करता है, उर्जा मों तो उत्पन्न होती है, और नव ये उसे नस्ट कियाए सकता है, उर्जा केवल एक रूप से दूसरी रूप में बदल जाती है अतहा लेंज का नियम उर्जा सम्रचनक के सिद्धान्त पर अधारित होता है फिर आईए इसमें भी वही सेम कंडिसन होता है जब हम दच्छडी दुरू को इधर लेके आएंगे यहां कुंडली के तल पर क्या हो चुंबक के उत्री दुरू को कुंडली के पास लाते हैं तो कुंडली में प्रिरिधारा की दिशा ऐसी दिशा में परवाहित होती है जैसा कि हम आपको बताएं अता यहां पास आते हुए चुंबक को दूर हटाने का प्रतन करता है अर्थात उसकी गत्री दुरू को कुंडली से दूर ले आते हैं तो कुंडली में प्रिरिधारा की दिशा इस परकार होती है कि कुंडली के सामने वालतल दच्छी दुरू की तरह कारे करता है अब यहाँ चुम्बक को अपनी और क्या करेगा? आकरसित करता है, उन्हा उस गत का विरोध होता है, इसी प्रकार चुम्बक के दच्छिद रूख को पास ले आते हैं, चुम्बक के दच्छिद रूख को क्या करते हैं? पास ले आते हैं, अथवा दूर हटाते हैं, तो कुं श्रिद्रू उत्पन हो जाने की वज़ा से इन दोनों में क्या होने लगेगा प्रतिकर्शा होने लगेगा गतिका विरोध होगा यहां भी गतिका विरोध होगा ठीक है अता असपस्थ है कि प्रतेक दसावें चुम्बक को गतिमान करने के लिए इस विरोधी बल के कारण कु किये वह विद्धुत उर्जा के रूप में क्या हो गया प्राथ हो गया मतला उर्जा एक रूप से दूसरे रूप में बदल गया उर्जा संवर्चन का नियम यही कहता है अतह लेंजिका नियम उर्जा संवर्चन के से दांद पर अधारित है बात के लिए आपके ग्याम में तो आप पूरा डिटेल में ऐसे लेग देंगे तो लेंज का नियम क्या है किसी विद्धुत परिपत में प्रेज़ विद्धुत वाहकबल तो प्रेज़ धारा की दिशा सदेव ऐसी होती है कि यह उसकारण का भियोद करता है जिसके कारण यह स्वयम उतपन होता है बात क्लियर